एक महने के इंतजार के बाद दो बड़ी फिल्में रिलीज होने वाली है 11 अगस्त को OMG 2 और गदर 2 रिलीज हो रही है फैंस दोनों की फिल्मों का बेसबरी से इंतजार कर रहे है बता दे कि इस दिन रेंबिर कपूर की आनिमल भी रिलीज होने वाली थी लेकिन अब इसे पोस्ट पॉन कर दिया गया है इन दोनों ही फिल्मों में दोनों महान एक्टर नजर आने वाले है अब देखना होगा कि गदर टू गदर मचाती है या सावन में OMG 2 का जादू चलता है लोगों का ऐसा मानना है कि सावन का महिना होने के कारण OMG 2 को फाइदा मिल सकता है हाल ही में इस फिल्म का टीजर रिलीज कर दिया गया है जिसमें फैंस अक्षे कुमार की लुप को काफी पसंद कर रहे है इस फिल्म में अक्षेई कुमार उद्रक्षे बने महादेव बने हुए है फिल्म का पहला पार्ट 2012 में रिलीज हुआ था इस फिल्म में परेश रावल और अक्षेई कुमार लीड रोल में थे लेकिन फिल्म OMG2 में अक्षेई कुमार और पंकस त्रिपार्टी नजर आने वाले है पहले पार्ट में अक्षेई कुमार ने भगवान स्रिकृष्ण का रोल निभाया था लेकिन पार्ट टू में एक्टर भगवान शेव के किरदार में नजर आ रहे है OMG में दिखाया गए है कि कांजिला लियाने की परिश्रावल काफी नास्तिक रहते है लेकिन OMG2 के टीजर को देखकर यह नजर आ रहा है कि पंकस त्रिपार्टी काफी आस्तिक है कुल मिलाकर OMG के दोनों पार्ट की कहानी आस्तिक और नास्तिक के बीच की है वही सनी दोल की गदर टू का लोग पिछले 22 साल से बेसबरी से इंतजार कर रहे है 22 साल पहरे गदर एक प्रेम कता थेटर में रिलीज होई थी उस समय इस फिल्म की टकर आमिर खान की फिल्म लगान से होई थी वही इस फिल्म के दूसरे पार्ट की टकर OMG2 से हो रही है 11 अगस्त को OMG2 गदर टू रिलीज हो रही है अब देखना होगा कि किसका पलड़ा भारी रहेगा और कौन कितनी कमाई करेगा लेकिन इस समय तो OMG2 अपनी टीजर से दर्शुकों पर शाप छोड़ चुकी है जिसकी वज़े से कहा जा रहा है कि OMG2 गदर टू के आगे जाती दिख रही है गदर टू की कहानी लोगों की उम्मिद जैसी नहीं होगी तो OMG2 बॉक्स अफिस कलेक्शन की रेस में काफी आगे चली जाएगी तो इस समय OMG2 के टीजर ने गदर मचाया है और गदर टू मेकर्स को परिशानी में डाल दिया है वही अब सनी दियौल और गदर टू मेकर्स का OMG2 टीजर पर यही रियक्शन होगा ऐसा हमें लगता है वैसे आपको क्या लगता है OMG2 या गदर टू इन दोनों में से बॉक्स अब इस पर कौन गदर मचायेगा कमेंट करके जरूर बताना बाकि आगर आप व्याक्शे कुमार के टाहट फैन है तो एसे ही खिलाडी कुमार की मोवी से रिलेटेड हरेक अपडेट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें